दोस्तों PM किसान योजना का 50 installment की वेट काफ़ी लोग कर रहे हैं, जो कि पीएम किसान योजना का लाभुक है, बेनिफिशियरी है, वो लोग वेट कर रहे हैं पीएम किसान योजना का 50 installment की। और पीएम किसान योजना से रिलेटेड बहुत सारे अपडेट हो गए हैं। यदि आप स्टेटस को चेक करते हैं तो वहाँ पे आपको 50 installment से रिलेटेड बहुत सारी Information देखने को मिलेगा। मैं तीन किसानों का पीएम किसान योजना का स्टेटस को यहाँ पे मैंने ओपन कर लिया। यहाँ पे काफ़ी किसानों का ये देखने को मिलेगा कि waiting for approval by state, काफ़ी किसानों का ये देखने को मिलेगा। किसी का FTO प्रोसेस हो चुका है, किसी का FTO प्रोसेस भी नहीं हुआ है, किसी को यहाँ पे स्टेटस में दिख रहा है पेमेंट प्रोसेस। तो ऐसा क्या रीजन है कि अलग अलग चीज़ें सभी को देखने को मिल रहा है, किसी का तो ऑप्शन ही नहीं आ रहा है फिफ्टी installment का। तो ये क्या रीजन है? क्या आपको फिफ्टी installment के पैसे मिलेंगे और मिलेंगे तो कब मिलेंगे? बहुत सारी चीज़ों को हम लोग इस वीडियो के अंदर जाने वाले हैं। तो यदि आप फिफ्टी installment की वेट कर रहे हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिए, क्योंकि आपको मैं बताऊंगा कि यदि पीएम किसान योजना का फिफ्टी installment की वेट आप कर रहे हैं तो आपको स्टेटस चेक जरूर कर लेना चाहिए। और स्टेटस चेक करने के बाद आपको उसमें क्या संकेत मिलेंगे, क्या ऐसा अपडेट उसमें मिलेंगे जिसको कि देख के आप ये कंफर्म हो जाएंगे कि आपको फिफ्टी installment के पैसे हंड्रेड परसेंट मिलने वाली है। कौन सा डेट में मिलने वाली है वो भी संभावित डेट मैं इस वीडियो में बताऊंगा। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। हेलो एवरीवन, मैं हूं आपका भाई Kishore, welcome to Kishor digital world. दोस्तों चैनल पर पहली बार है तो प्लीज Subscribe कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि सरकारी स्कीम से रिलेटेड हर एक वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए देर न करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले मैं पीएम किसान योजना का ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन कर लेता हूं। यदि आप लोग पीएम किसान योजना का स्टेटस को चेक करना चाहेंगे तो मैं स्टेटस को चेक करने का प्रोसेस भी सबसे पहले आपको बता दूं। तो इसके लिए आप अपने मोबाइल में क्रोम ब्राउजर को ओपन करेंगे, देन वहां पे सर्च करेंगे पीएम किसान। जैसे आप पीएम किसान सर्च करते हैं, फर्स्ट वेबसाइट आपको देखेंगे पीएम किसान सम्मान निधि का ऑफिशियल वेबसाइट में, उसमें क्लिक करके आपको ओपन करना है। पीएम किसान योजना का ऑफिशियल वेबसाइट में आप आ जाएंगे और वहीं पर आपको स्टेटस चेक करने का एक ऑप्शन मिलेगा, नो योर स्टेटस का एक ऑप्शन मिलेगा, जिसमें आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको रजिस्ट्रेशन नंबर को फिल करना होगा, जो कैप्चा आपको नजर आ रहा है उसको बॉक्स में फिल करके आपको गेट डेटा पे क्लिक करना है। एंड ये प्रोसेस जैसे आप करते हैं आपका स्टेटस यहाँ पे सामने शो हो जाएगा आपके मोबाइल में ही। लेकिन यदि आपको ये नहीं पता कि आपका रजिस्ट्रेशन नंबर क्या है या फिर आप भूल चुके हैं, तो वैसी स्थिति में आपको नो योर रजिस्ट्रेशन नंबर का एक ऑप्शन यहीं पे मिला है जिसमें आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको दो ऑप्शन दिया जाएगा, एक मोबाइल नंबर से, दूसरा आधार नंबर से। ये दोनों ऑप्शन के माध्यम से आप रजिस्ट्रेशन नंबर को फाइंड कर सकते हैं। तो मोबाइल नंबर आप वही यूज करेंगे जो आपने केवाईसी कराते समय जो मोबाइल नंबर का यूज किए थे, जो मोबाइल नंबर में आपका ओटीपी आया था केवाईसी कराते समय, उसको फिल करेंगे। जो कैप्चा नजर आ रहा है उसको फिल करेंगे एंड गेट मोबाइल ओटीपी पे क्लिक करेंगे। आपके फोन में फोर डिजिट का ओटीपी जाएगा, जिसको फिल करके आपको गेट डेटा पे क्लिक करना है। आपका रजिस्ट्रेशन नंबर इस तरह से शो हो जाएगा। यदि आपको ये नहीं पता कि केवाईसी कराते समय कौन सा नंबर यूज किए थे, तो वैसी स्थिति में आप आधार का सहारा ले सकते हैं। आधार नंबर पर क्लिक करेंगे, आधार नंबर को फिल करेंगे एंड कैप्चा को फिल करके गेट ओटीपी पे क्लिक करेंगे। आपके आधार से रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे सिक्स डिजिट का एक ओटीपी जाएंगे, जिसको फिल करके आप गेट डेटा पे क्लिक करेंगे, आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर पता हो जाएगा। एंड बैक आना है, बैक आने के बाद नो योर स्टेटस में क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर फिल करेंगे। कैप्चा को फिल करके आपको गेट डेटा पे क्लिक करना है। गेट डेटा पे जैसे क्लिक करते हैं आपका स्टेटस यहाँ पे शो हो जाएगा। स्टेटस में आपको चेक करना है। मैं यहाँ पे तीन किसानों का स्टेटस को यहाँ पे निकाल के रखा हूँ, जिसको कि मैं आपको बताना चाहूँगा। फर्स्ट में एक किसान है जिनका कि waiting for approval by state लिख रहा है यहाँ पे, waiting for approval by state, यानी कि आप कंफर्म हो जाइए कि यदि क्या आपका स्टेटस में ये दिख रहा है तो हंड्रेड परसेंट आपको फिफ्टी installment के पैसे मिलने ही वाली है। जो भी डेट में सभी को किसानों को मिलेंगे फिफ्टी installment के पैसे, उस डेट में आपको हंड्रेड परसेंट मिल जाएंगे पैसे।
दूसरा स्टेटस मैं आपको बता दूं कि एक और किसान का मैंने स्टेटस को यहाँ पे ओपन कर लिया, जिसमें कि यहाँ पे बता रहा है पेमेंट प्रोसेस, लेकिन यहाँ पे FTO प्रोसेस में यस बता रहा है, लेकिन मैंने जो पहले किसान का यहाँ पे waiting for approval by state मैंने जो आपको दिखाया, जो कि आप दोबारा से देख सकते हैं, यहाँ पे FTO प्रोसेस में नो दिख रहा है, यहाँ पे FTO प्रोसेस में नो दिख रहा है, लेकिन 100% आपको पैसे मिलेंगे जैसे स्टेट से अप्रूवल मिल जाती है। और यहाँ पे देख सकते हैं कि दूसरा किसान का यहाँ पे पेमेंट प्रोसेस बता रहा है, यानी कि इनका स्टेट से एक्सेप्ट हो चुका है, वेटिंग फॉर अप्रूवल यहाँ पे पहले यहाँ पे शो कर रहा होगा, लेकिन वेटिंग फॉर अप्रूवल यहाँ से हट चुका है, स्टेट से अप्रूव हो चुका है एंड यहाँ पे पेमेंट प्रोसेस हो चुका है। इनको भी 100% 15 इंस्टॉलमेंट के पैसे मिलने ही वाली है। लेकिन एक चीज यहाँ पे गौर की होंगी यदि आप, तो यहाँ पे यहाँ पे 15 नहीं 14 दिख रहा है, तो अब ये क्या रीजन, यहाँ पे 14 क्यों दिख रहा है, मैं 14 का यहाँ पे क्यों दिखा रहा हूँ आपको? तो आपको मैं बता दूं कि ये 14 इसीलिए दिख रहा है क्योंकि 15 इंस्टॉलमेंट के पैसे सभी किसानों को नहीं मिलने वाले। रीजन ये है कि इनका रजिस्ट्रेशन लास्ट में हुआ है, इनका रजिस्ट्रेशन बाद में हुआ है, जिनकी वजह से 15 इंस्टॉलमेंट के पैसे इनका 14 इंस्टॉलमेंट के रूप में आ रही है। एक और किसान का यहाँ पे स्टेटस मैं आपके सामने लेकर आ रहा हूँ, जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि 14 इंस्टॉलमेंट के पैसे जो है 25 जुलाई 2023 को ही 14 इंस्टॉलमेंट के पैसे इन किसान को मिल चुका है। तो यहाँ पे इनको 15 इंस्टॉलमेंट के पैसे मिलने ही वाली है। देख सकते हैं इनका रजिस्ट्रेशन कब हुआ है वो भी आप देख लीजिए। इनका रजिस्ट्रेशन 21 फरवरी 2019 को हुआ है। और तो आपको ये पता चल गया होगा कि जो 2019 में शुरू में ही रजिस्ट्रेशन करा दिए थे उनको ही 15 इंस्टॉलमेंट के पैसे मिलने वाले, और जो लास्ट में रजिस्ट्रेशन कराए, जैसे कि 2019 का लास्ट में कराए या फिर 20 में 21 में कराए या फिर 22 में या फिर करंट अभी रजिस्ट्रेशन कराए, उनको तो डायरेक्ट फिफ्टीन इंस्टॉलमेंट के पैसे नहीं मिलने वाली है। उनको फर्स्ट सेकेंड थर्ड फोर फाइव ऐसे इंस्टॉलमेंट के पैसे मिलने वाली है। तो फिफ्टीन इंस्टॉलमेंट के पैसे आपका फोर फाइव इंस्टॉलमेंट ही पैसे हुई। तो इस तरह से आप जान सकते हैं कि 50 इंस्टॉलमेंट के पैसे आपको मिलेंगे या नहीं मिलेंगे, स्टेटस के रूप में आपको ये पता चल जाएगा। यदि आपका स्टेटस में वेटिंग फॉर अप्रूवल लिख रहा है तो 100% आपको 50 इंस्टॉलमेंट के पैसे मिलेंगे। लेकिन आपको इससे पहले एलिजिबिलिटी स्टेटस को चेक करना है। यहाँ पे आपको ये देखना है कि लैंड सीडिंग स्टेटस आपका यस होना चाहिए, ई स्टेटस आपका यस होना चाहिए और Aadhaar bank account seeding status भी आपका यस होना चाहिए। तीनों चीजें सही है। और उसके बाद आपको वेटिंग फॉर अप्रूवल लिख रहा है तो 100% आपको पैसे मिलेंगे 50 इंस्टॉलमेंट की। काफी लोग अपना वॉलंटरी सरेंडर करा दिए तो उनके लिए मैं आपको बता दूं कि यदि आप स्टेटस को चेक करते हैं और यहाँ पे वेटिंग फॉर अप्रूवल बता रहा है तो आपको हंड्रेड परसेंट आपका वॉलंटरी सरेंडर नहीं हुआ है। और यदि आपका वॉलंटरी सरेंडर हो गया है तो आपको ये ऑप्शन नहीं मिलेगा वेटिंग फॉर अप्रूवल का। और दोस्तों यहाँ पे एक किसान है जो कि मैंने आपको बताया थर्ड नंबर पे जो किसान है, इनको जो थर्ड नंबर पे मैंने रखा कि इनको फोर्टी इंस्टॉलमेंट का पैसे पच्चीस जुलाई 2023 को मिल गए, लेकिन 15 इंस्टॉलमेंट का इसका ऑप्शन ही नहीं आ रहा है। देख सकते हैं कि इसका 15 इंस्टॉलमेंट का ऑप्शन ही नहीं आ रहा है। तो इसका क्या रीजन है? 15 इंस्टॉलमेंट की काफ़ी लोगों को प्रोसेस हो चुका है पेमेंट के लिए, लेकिन काफ़ी लोगों का प्रोसेस अभी तक नहीं हुआ है। तो बस वेट कीजिए, ऐसा घबराने वाली कोई भी बात नहीं है। यदि आपको 15 इंस्टॉलमेंट की वेट कोई भी अपडेट आपके स्टेटस में नहीं दिख रहा है, यानी कि 14 इंस्टॉलमेंट के पैसे यदि आपको मिल चुका है और 15 का कोई अपडेट नहीं दिख रहा है, तो बस वेट कीजिए। 15 इंस्टॉलमेंट की जैसे घोषणा हो जाएगी तब तक आपका यहाँ पे अपडेट देखने को मिल जाएगा। वेटिंग फॉर अप्रूवल पहले होगा, उसके बाद पेमेंट प्रोसेस होगा एंड उसके बाद आपके अकाउंट में पैसे मिल जाएंगे, FTO कंप्लीट हो जाएगा एंड आपको पैसे मिल जाएंगे। तो दोस्तों अब मैं आपको बता दूं कि ये पैसे कब मिलने वाली है। इसके लिए कोई भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आई हुई। यदि कोई यूट्यूबर आपको बताते हैं कि ये डेट में मिल सकता है, ऐसा कोई कंफर्म यदि न्यूज़ देते हैं तो वो गलत है, क्योंकि ऑफिशियल कोई भी नोटिफिकेशन नहीं आया है। लेकिन हाँ, नवंबर के लास्ट तक पैसे मिलने की काफ़ी संभावना है।
नवंबर के लास्ट सप्ताह तक पैसे आपको मिल जाएंगे, काफ़ी संभावना है। इसको मैं गूगल में सर्च करता हूं, देखते हैं कि गूगल इसका क्या आंसर देते हैं। Pm kisan 50 installment date 2023 मैंने जैसे गूगल में सर्च किया तो यहाँ पे एक डेट, यहाँ पे एक संभावित डेट यहाँ पे बताया जा रहा है 27 नवंबर 2023 को पीएम किसान योजना का 50 installment के पैसे मिलने वाली है, ऐसा गूगल के माध्यम से बताया जा रहा है। लेकिन ये कंफर्म डेट नहीं है, कोई भी इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन अभी तक नहीं आई है। लेकिन नवंबर के लास्ट तक में पीएम किसान योजना का 50 installment के पैसे मिलने की काफ़ी संभावना है। बस वेट कीजिए, आपको पैसे जरूर मिल जाएंगे। रीजन ये है कि इसका जो सेशन चलता है, तीन सेशन चलता है, आपको ये पता ही होगा, तीन सेशन चलता है, इसीलिए साल में तीन बार ही आपको पैसे मिल जाते हैं। एक सेशन चलता है अप्रैल से लेकर जुलाई तक, जो कि आपको जुलाई में पैसे मिल गया है 25 जुलाई 2023 को। और दूसरा सेशन चलता है अगस्त से लेकर नवंबर तक, अगस्त से लेकर नवंबर तक की पैसे अभी बाकी है, जो कि 50 installment के पैसे के रूप में आप जान रहे हैं। तो ये पैसे नवंबर तक मिल जाएंगे आपको, बस वेट कीजिए। और इससे रिलेटेड कोई और अपडेट हमें मिलती है, कब पैसे मिलेंगे, तो इससे रिलेटेड कोई भी और अपडेट मिलती है तो मैं आपके सामने वीडियो लेकर जरूर आऊँगा। और अभी आपको स्टेटस को चेक करना है, एंड स्टेटस चेक करने के बाद वहां पे आपको ये पता चल जाएगा कि 50 installment के पैसे आपको मिलने वाली है या नहीं मिलने वाली, क्या रीजन है, क्या आपका तीनों चीजें यस है। यहाँ पे तीन चीजों को आपको 100% देखना है। एक है लैंड सीडिंग स्टेटस, दूसरा है केवाईसी स्टेटस और तीसरा है डीबीटी यानी कि आधार अकाउंट लिंकिंग स्टेटस। ये तीनों चीजें आपका यस है तो आपको डरने वाली बात है नहीं, 50 installment के पैसे आपको मिल जाएंगे। यदि आप वॉलंटियर सरेंडर नहीं किए हैं या फिर आप टैक्स पेयर यदि आप नहीं है तो आपको पैसे जरूर मिल जाएंगे, बस आपको वेट करना है। तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। और पीएम किसान योजना रिलेटेड कोई आपका प्रॉब्लम यहाँ पे दिख रहा है स्टेटस में तो कॉमेंट करके जरूर बताइए। आपको कोई भी प्रॉब्लम ऐसा आता है जिसकी वजह से आपको ऐसा लगता है कि पीएम किसान योजना का 50 installment के पैसे आपको नहीं मिलने वाली है, या फिर यदि आपको समझ में नहीं आ रहा है कि पैसे मिलने वाली है या नहीं मिलने वाली है, तो वैसे स्थिति में आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम और व्हाट्सएप का लिंक है, जिसमें आपको हमारा नंबर भी मिल जाएंगे। वहां पे जाके हमें डीएम कर सकते हैं, वहां पे रजिस्ट्रेशन नंबर हमें सेंड कर सकते हैं, या फिर आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी अपने रजिस्ट्रेशन नंबर को सेंड कर सकते हैं। मैं स्टेटस को चेक करके आपको अपडेट कर दूंगा कि आपको पीएम किसान योजना का 50 installment के पैसे मिलने वाली है या फिर नहीं मिलने वाली। मैं डिटेल से बता दूंगा, यदि कोई प्रॉब्लम है तो वो भी मैं आपको बता दूंगा। तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो एक लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। मिलते हैं किसी इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you. आपका दिन शुभ हो।